ये तस्वीरे उत्रपदेश के दिवरिया जिले की हैं जहां पर एक शक्स बीते तीन सालों से जिन्दा होने का सबूत लेकर तहसील और केचहरी का चक्कर काट रहा है। यो तो ये कहानी फिल्मों में ही सुनाई देती है लेकिन ऐसी एक हकीकत रुद्रपुर तहसील के डाला गाउं के रहने वाले राम आवद के साथ भी है। से सरकारी अभिलेखों में उन्हें मुर्दा घोशित कर दिया और उनके नाम के जमीन अपने नाम करा ली। अब इस मामले में डीम की ओर से जांच कराई जा रही है। शनिवार को सीम योगी के जिले में आने की सूचना मिलने के बाद राम आवद उनसे मिलकर अपना दुखला सुनाने की तयारी कर रहे थे। रामावद ने अपने गले में एक तक्ति डाली जिस पर लिखा था मुख्यमंत्री जी मैं कागज में मरा रामावद बोल रहा हूँ, मैं जिन्दा हूँ। इससे पहले कि रामावद सीयम योगी से मिल पाते वो कौटवाली पहुँच गए। बताया जारा है कि सीयम से मिलने की सूचना मिलने के बाद रुद्रपूर की पुलिस ने उन्हें हिरासत में ले लिया। हालाकि थानेदार के मुताबिक रामावद को हिरासत में नहीं लिया गया था और उन्हें प्रकरण की जानकारी के लिए थाने में बुलाया गया था देवरिया के रुद्रपुर थाना चेतर गेट डाला गाउं के निवासी रामावद चार दशक पहले रोजी रोटी के तलाश में यूपी के ललितपुर गये थे ललितपुर जाने के बाद रामावद ने सैथपुर गाउं में जमीन खरीद कर अपना घर बना लिया था और परिवार के साथ वही रहने लगे थे उनकी पुष्टैनी जमीन अभी गाउं में है जिसकी देखरेक के लिए वो बीच-बीच में अपने गाउं आते रहते थे रामावद के मुताबिक आठ साल पहले उनके पटीदारों ने राजस्व कर्मियों के साथ मिली भगत करके घूस के बल पर सरकारी अभी लेखों में उन्हें मृत खोशित करा दिया और उनका फर्जी वारिज बनकर सारी प्रॉपरटी अपने नाम कर ली तीन साल पहले रामावद जब अपनी खतावनी लेने के लिए तेहसिल गए तो उन्हें पता चला कि आठ वर्ज पहले उनकी मौत हो गई है जिन्दा रामावद ये सुनकर भोचक के रहे गए कि सरकारी दस्तावेजों में उन्हें मृत खोशित कर दिया गया है रामावद अब अपने जिन्दा होने का सबूत जुटाकर तहसिल और कचहरी के चक्कर काट रहे हैं तहसिल न्यायाले में उन्हें अपने आपको जिन्दा साबित करने का मुकदमा भी दाखिल किया है लेकिन विडमना ये है कि तहसील नयायले अब भी इस बात को साबित नहीं कर पाया है कि रामवद सिंदा है या मुर्दा हाला कि रामवद इस उम्मीद में है कि सरकारी दस्तावेजों में एक दिन उन्हें नयाय मिलेगा और इसलिए वो शनिवार को सियम योगी से मिलना चाहते थे देवरिया जिले के पुद्रपूर तहसील छेत्र के डाला गाव निवासी असी वर्षी रामवद पिछले तीन सालों से अपने जिंदा होने का सभूत लेकर तहसील वकचहरी का चकर काते हैं मगर बिर्णबना यह है कि तीन साल बाद भी तहसील नयायले अभिया सावित नहीं कर पाया है कि रामवद जिंदा है या मुर्दा रामवद का आरोप है कि आठ साल पहले उनके सगे भतीजों ने राजस्ट कर्मियों के साथ मिलकर सरकारी अहिलेखों में उन्हें मिर्ट भुषित करा दिया और उनकी जमीन का बैनामा अपने नाम करा दिया सनिवार को देवरिया में मुख्यमंत्रिक आगमर की सुथना पाकर रामवद सीयम से मिलकर अपना दुखडा सुनाने की तैयारी में जुटे थे कि रुद्रपूर पुलिस ने उन्हें हिरासत में ले लिया जेवरिया से न्वीटी आनलाइन के लिए और सरक चुल्टर पात